तो हे गाइस, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कटहल की सब्ज़ी। तो सबसे पहले कटहल को चाकू पे ऑयल या नींबू लगा के काट लीजिए। मुझे पता है आप लोग कहेंगे आपको पता है, लेकिन कुछ लोगों को मेरी तरह नहीं पता होता है। जब मेरी शादी हुई थी मुझे कटहल कैसे कट करते हैं या कटहल क्या होता है मुझे नहीं पता था। तो इस तरीके से आपको कट कर लेना है। इसलिए मैं छोटी छोटी बातें शेयर करती हूँ। ज़रूरी नहीं है हर कोई प्रो ही हो आपके जैसे, मैं तो नादान ही नहीं हूँ, अब भी हूँ। फिर कुकर में ऐड कर देना है और उसके बाद थोड़ा सा हल्दी ऐड करनी है, नमक ऐड करना है और पानी उतना ऐड करना है कि बॉईल हो जाए। उसके बाद एक लेमन भी ऐड कर देना है आपको इसमें और दो तीन सीटी लगा लेनी है क्योंकि आपको पता है कटहल थोड़ा मुश्किल से पड़ता है। उसके बाद हम रोस्ट कर रहे हैं टमाटो इस तरीके से रोड में मैं ऐड करके रोस्ट कर रही हूँ और फिर चॉप कर रहे हैं प्याज। प्याज थोड़ा सा ज़्यादा ऐड किया है क्योंकि ग्रेवी बनानी थी और इसको रोस्ट करने के बाद छील लेना है, प्याज कट कर लेने हैं, ग्रीन चिली, लहसुन, अदरक ये सब भी आपको ले लेना है। और उसके बाद एक मोटर पेस्टर में अदरक, लहसुन, ग्रीन चिली और थोड़ा सा खड़ा मसाला जो साबुत होता है, इलायची विलायची जो डोडा इलायची होती है मतलब वो वो कूट लेनी है। फिर ऑयल ऐड किया है, जीरा ऐड किया है, तेज़ पत्ता ऐड किया है, दालचीनी ऐड की है और फिर हम ऐड कर देंगे वो मसाला जो हमने कूटा है और साथ ही में प्याज और इसको अच्छे से भून लेना है आपको। और उसके बाद जो है हम ऐड करेंगे पहले कश्मीरी लाल मिर्च क्योंकि उससे कलर बहुत अच्छा आता है, फिर थोड़ा सा सॉल्ट, नमक, मिर्ची और हल्दी। और ये सब ऐड करने के बाद थोड़ा सा मसाला हम भून लेंगे। मैं मसाला आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ क्या क्या ऐड करना है, वही मैंने ऐड किया है। और उसके बाद हम भून के और फिर इसमें टमाटर ऐड करने वाले हैं। और ये सब जब एक बार ज़रूर ट्राई करना। अक्सर हम क्या है फ्राई करके एक्चुअली बनाते हैं तो वो बहुत ऑयली हो जाती है और मेरा वादा है आपसे आपको बहुत पसंद आएगी। अब देखिए बॉयल हो गया कटहल, तो इसको अपने मन चाहे पीसेस में आप कट कर सकते हैं, बड़ा छोटा कैसा भी। और फिर इसको इस तरीके से ये हल्दी ऐड किया था इसीलिए वो पीला हो गया। ग्रेवी भी हो गई है रेडी ग्रेवी, और अब हमने कटहल ऐड कर दिया। ग्रेवी कम या ज़्यादा आप इस तरीके से कर सकते हैं कि अगर आपको राइस के साथ खाने हैं तो थोड़ी ज़्यादा कीजिए और रोटी के साथ खानी है पराठे के साथ तो नॉर्मल, ये मैं हर वीडियो में शायद बोलती हूँ आपको। तो बस अब रेडी हो गई है और गार्निश कर दीजिए, गरम मसाला ऐड कर दीजिए और थोड़ा सा हरा धनिया और फिर पराठे पूड़ी राइस किसी के साथ कर कीजिए। मैंने बनाए थे मेथी के पराठे मज़ेदार से, तो बस मैंने उन्हीं के साथ सर्व किया था। मेथी के पराठों की भी मल्टीग्रेन की तो मैं ऑलरेडी मेथी के पराठों की शेयर कर चुकी हूँ। ये नॉर्मल आटे से जो मैं कल के व्लॉग में आपसे शेयर करने वाली हूँ। होप सबको recipe पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर कर दीजिए, कोई सजेशन हो तो कमेंट कर सकते हैं। थोड़ा सा प्यार थोड़ा सा सपोर्ट दिखाइए, मुझे भी अच्छा लगता है। एंड इन्जॉय। देखिए कितना सॉफ्ट मेथी का पराठा बना है, तो इन्जॉय।